हरियाणा विधानसभा चुनाव से जुड़ी बड़ी खबर सामने आई है, जहां BJP ने 25 अगस्त को केंद्रीय चुनाव समिति की एक बैठक बुलाई है और BJP मुख्यालय में शाम 7 बजे CEC की बैठक के बाद उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर सकती है भारतीय जनता पार्टी। तो जल्द ही भारतीय जनता पार्टी जो है उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर सकती है, ऐसी जानकारी सामने आई है, क्योंकि 25 अगस्त को केंद्रीय चुनाव समिति की एक बेहद महत्वपूर्ण बैठक बुलाई गई है, जिसमें हरियाणा विधानसभा चुनाव को लेकर चर्चा होगी, उम्मीदवारों को लेकर चर्चा होगी, ऐसा माना जा रहा है। BJP मुख्यालय में शाम 7 बजे CEC की ये बैठक होनी है और ये पूरी उम्मीद है कि इस बैठक के बाद भारतीय जनता पार्टी जो है वो अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर सकती है। देखिए, क्योंकि अब चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है तो सभी पार्टियों के लिए अब उम्मीदवारों का ऐलान करना, उस पर फोकस करना और चयन करना, ये सबसे महत्वपूर्ण काम बना हुआ है। और ऐसे में सभी पार्टियां इसके लिए अपनी अपनी तैयारियां कर रही हैं, बैठकें भी हो रही हैं। और इसी बीच ये बड़ी खबर जो सामने आई है, 25 अगस्त को BJP एक बैठक करने जा रही है, केंद्रीय चुनाव समिति की ये बैठक, जिसमें कहा जा रहा है कि उम्मीदवारों की लिस्ट जारी हो सकती है। देखिए, इस खबर पर ज्यादा जानकारी देने के लिए मेरी सहयोगी अपराजिता श्री मेरे साथ जुड़ गई हैं। अपराजिता, एक बेहद महत्वपूर्ण बैठक हरियाणा विधानसभा चुनाव से जुड़ी ये बैठक 25 अगस्त को जो होने जा रही है, और क्या जानकारी इसको लेकर आपके पास?
जी बिल्कुल, देखिए काफी अहम बैठक होने वाली है। 25 अगस्त को का शाम 7 बजे कहा जा रहा है चुनाव समिति की बैठक होने वाली है। भारतीय जनता पार्टी मुख्यालय में ये बैठक होगी। सूत्रों की माने तो यह भी कहा जा रहा है कि संभवतः प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इस बैठक में शामिल हो सकते हैं। हालांकि अगर अभी की बात करते हैं इसकी पुष्टि नहीं हुई है, मगर संभावनाएं बता रही है कि उस दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी उस बैठक में शामिल हो सकते हैं। वहीं अगर उस बैठक की बात करें तो बिल्कुल जिस तरह आपने जिक्र किया कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि किन्हें टिकट मिलेगा, टिकट वितरण काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है, उन चीजों को लेकर के डिस्कशंस करना है। लगातार अभी 2 दिन का मंथन होने वाला है। भारतीय जनता पार्टी का 2 दिवसीय बैठक है, उसमें ग्राउंड लेवल पर डिस्कस किया जाएगा कि किस तरीके से किस उम्मीदवार का नाम हाई कमान के सामने रखना है। इस सभी डिस्कशंस के बाद 25 तारीख को जम्मू कश्मीर और हरियाणा दोनों को लेकर के अहम बैठक होने वाली है। इस बैठक में कैंडिडेट्स के नाम को लेकर के डिस्कशंस होंगे। वहीं सूत्रों की माने तो यह भी कहा जा रहा है कि 25 की रात तक या फिर 26 के सुबह तक कैंडिडेट्स के नाम भी अनाउंस किए जा सकते हैं। तो अब देखने वाली बात होगी कि किन्हें टिकट मिलती है, क्योंकि अगर बात की जाए भारतीय जनता पार्टी की तो काफी कुछ घमासान वहां पर चल रहा है।
कहा जा रहा है कि नए चेहरों को यहाँ पर टिकट दी जाएगी ताकि जो एंटी इनकम्बेंसी वाली जो चीजें चल रही है, जो एक बहुत बड़ा जो चैलेंज सामने आता है, उन चीजों को किस तरीके से बीट किया जाए। तो यह भी कहा जा रहा है कि करीब नए फेसेस को मौका दिया जा सकता है। वहीं कुछ कह रहे हैं कि वापस से रिपीट किया जाएगा, यानी जो विधायक ऑलरेडी काम करते हैं, उनका ग्राउंड रिपोर्ट जो रिजल्ट है वो सही आ रहा है, सर्वे सही आ रही है, तो उन्हें वापस से रिपीट किया जाएगा।
तो ऐसे में अपराजिता, चयन करना उम्मीदवारों का भारतीय जनता पार्टी के लिए खास तौर से थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि तीसरी बार वो बीजेपी की सरकार बनाने की बात कर रही है और इस बीच भारतीय जनता पार्टी को विरोधों का भी सामना करना पड़ा है अलग अलग वर्ग के, और ऐसे में फिर जब उम्मीदवारों का ऐलान पार्टी करेगी तो कहीं ना कहीं बहुत सोच समझकर, और जैसा कि आपने कहा कि नए चेहरों को भी मौका दे सकती है पार्टी।
मगर अगर लोकसभा की हम बात करते हैं, जी बिल्कुल, देखिए अगर हम कांग्रेस की बात करते हैं या फिर भारतीय जनता पार्टी की बात करते हैं, टिकट उन्हें ही मिलेगी जो जिताऊ उम्मीदवार होगा, यानी जिसकी रिपोर्ट कार्ड सही होगी, वो कैंडिडेट जो विधायक बनकर के विधायक बने, जीते भी और अच्छा काम किया, और साथ ही वो कैंडिडेट जिन्हें पिछली बार टिकट मिली थी, हालांकि वो हार गए थे मगर फिर भी वो जनता के बीच रहे थे, उन सभी चीजों को इसमें देखा जाएगा और उन्हें ही टिकट मिलेगी जो जिताऊ उम्मीदवार होंगे। तो बिल्कुल चैलेंजेस काफी सारे हैं इस बार भारतीय जनता पार्टी के सामने, जहां पर 5 सीटों पर सिमट गई भारतीय जनता पार्टी लोकसभा में, तो इस बार कदम फूक फूक कर चल रही है बीजेपी।
अपराजिता, 2014 और 2019 में जो मोदी इम्पैक्ट या मोदी लहर का बार बार जिक्र हुआ था, उसका फायदा भी कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को मिला था।
तो बिल्कुल डिस्कशंस होने हैं, 2 दिवसीय।
इस बार क्या लगता है, क्योंकि पीएम मोदी ही हैं और लोकसभा का रिजल्ट भी आया था, हालांकि बीजेपी ने जो उम्मीद की थी उस हिसाब से रिजल्ट नहीं आया था। हरियाणा की बात करें, हरियाणा में भी हमने देखा आधा आधा, आधा कांग्रेस आधा बीजेपी, लेकिन इस बार ये जो मोदी फैक्टर है वो कुछ कमाल कर पाएगा क्या इस बार हरियाणा विधानसभा चुनाव में अपराजिता?
जी देखिए, उस चीज़ को हम डिनाई नहीं कर सकते हैं कि 2014 और 2019 की जो मोदी लहर थी उन चीज़ों को हम डिनाई नहीं कर सकते हैं, मगर 2024 की जो तस्वीर है वो थोड़ी अलग है, क्योंकि कहीं ना कहीं इस चीज़ों को डिनाई नहीं कर सकते कि एंटी इनकम्बेंसी वाली जो चीज़ होती है, क्योंकि दो बार से जो दो टर्म से जो बीजेपी की सरकार रही है, चाहे हम सेंटर की बात करें या फिर स्टेट की बात करें, हालांकि बीजेपी दावा कर रही है कि जिस तरीके से सेंटर पर दूसरी बार भी दो बार जीते फिर वापस से इस बार जीत हासिल हुई है, ठीक उसी तरह से डबल इंजन की सरकार स्टेट में भी बनेगी, मगर इस बार हालात थोड़ा अलग है। हालांकि लोटस का एक जो सिंबल है, लोटस सिंबल, वो तो बिल्कुल काम करेगा ही, उन चीजों को भी फोकस किया जा रहा है, मगर अगर स्टेट की हम बात करते हैं तो मोदी लहर के अलावा भी चीजों पे ध्यान देने की जरूरत है बीजेपी को। इस बार गृह मंत्री अमित शाह खुद ही हम देख सकते हैं कि काफी इंटरवीन कर रहे हैं चीजों को लेकर के, तो बिल्कुल देखने वाली बात होगी।
ठीक है,
मोदी लहर को हम डिनाई नहीं कर सकते, मगर और भी चैलेंजेस है, और भी चीजें हैं जिसपे काम करने की जरूरत है, तभी भारतीय जनता पार्टी।
लेकिन इस बार तैयारियां कुछ ज्यादा करने की जरूरत है भारतीय जनता पार्टी को। बिल्कुल सही कहा अपराजिता आपने। आप बने रहिए क्योंकि अगली खबर पर भी हम आपसे जानकारी लेंगे। फिलहाल बने रहिए आप। तो बता दें आपको कि हरियाणा विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियां जहां एक्टिव मोड में है, अब बारी उम्मीदवारों की लिस्ट जारी करने की है, तो इसी को लेकर 25 अगस्त को बीजेपी ये बैठक जो है वो करने जा रही है।